Good morning students, welcome to online class. First class, आज आपका subject है moral value और आपके बुक का नाम है Be Positive. Be Positive यानि हमेशा सकारात्मत रहो. बच्चो पेज नमबर फाइब को लिए, चैप्टर वन. God made the word. God means बगवान. Made means बनाया. Word means संसार. बगवान ने संसार को बनाया. ठीके बच्चो हम यहां सार स्टार्ट करते हैं. God made the sun. God means बगवान ने made means बनाया. Sun means सूरज. बगवान ने सूरज को बनाया. And God made the trees. And means ओर. God means बगवान. Made means बनाया. Trees means पेड. और बगवान ने पेड़ों को बनाया. God made the mountains. Mountains में सोते हैं बच्चो? परवत या पहाड. बगवान ने पहाड़ों को भी बनाया. And God made me. And means ओर. God means बगवान ने made means मनाया. Me means मुझे. यानि मुझे भी बगवान ने बनाया. Thank you. Oh God. Thank you means धन्यवाद. Oh God means बगवान. Hey बगवान तुमारा धन्यवाद. For the sun and the trees. For the sun में सूरज बनाने के लिए. And the trees पेड़ों के लिए. For making the mountains पहाड़ों को बनाने के लिए. And for making me और मुझे बनाने के लिए. तुमारा बहुत बहुत धन्यवाद. इस poem में बच्चो भगवान ने बगवान से इस बच्चे ने प्रात्ना किये है. कि है बगवान आपने सूरज बनाया, पेड़ों को बनाया, पहाड़ों को बनाया और मुझे बनाया. तो इन सब चीजों को बनाने के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ. अब बच्चो तो यह दिया है let's link, circle the correct word with the given picture, हमारी यह pictures दे गई हैं और इंकी 3-3 spelling दे गई हैं, हमें इसमें से जो correct spelling है जो सहीть spelling है उसको circle करना है, यह हमारा sun है, पहले spelling है S-E-N, दूसरी है S-E-N, थर्ड है S-U-N, तो sun की correct spelling है बच्चो sun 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 को आप circle कर देंगे ऐसे ही बच्चो tree है tree की first spelling t-r-e-tree second है t-r-r-e third है t-e-r-e तो correct spelling है बच्चो t-r-e-e इसको आप circle कर देंगे next है हमारा mountain mountain की spelling first spelling है m-o-u-t-a-n-i-n second है m-o-u-n t-a-i-n third है हमारी m-a-u-n t-a-i-n हमारी correct spelling है बच्चो m-o-o-u-n-t-a-i-n इसको आप जो है circle करेंगे next page पे आते है बच्चो बच्चो moral value का मतलब है जो भी हमारा chapter होता है उस chapter से हमें क्या God is the creator of this beautiful world we must thank God for everything He has given us बगवान जो है इस संसार को बनाने वाला है इस संसार का इस संसार को रचने वाला इस संसार का रच्यता है we means हमें must thank God हमें बगवान को धन्यवाद देना चाहिए for everything हर चीज के लिए He has given us जो उसने हमें दी है अब आते हैं बच्चों इसके exercise पे A है pick the correct option यानि जो सही आंसर है उसके सामने हमें राइट का निशान लगाना होगा God has created बगवान ने बनाया क्या बनाया computer chair या tree chair भी इंसान बनाता है और computer भी man-made है इसलिए भगवान ने क्या बनाया tree tree के सामने राइट का निशान लगाएंगे second है बच्चों who made this beautiful world is beautiful में सुंदर word means संसार इस सुंदर संसार को किस ने बनाया first है आपका sun तो सुरज ने नहीं बनाया भगवान ने संसार को मनाया है तो word के सामने आप right का निशान लगाएंगे next है बच्चों आपका be complete the words for all we should thank God हमें जो भगवान ने चीज़े दी है उनकी spelling complete करनी है first है बच्चों river river की spelling आप complete करेंगे r के बाद लिखेंगे i फिर 20 में है फिर भगवेंगे e r r i v e r river river means नदी second है mountain m इसमें आपका दिया हुआ है o u आप फिल करेंगे n t आपका दिया हुआ है फिर a i फिल करेंगे फिर n mountain mountain means पहाड या परवत third है आपका flower f दिया हुआ है l o भगवेंगे w आपका दिया हुआ है e फिर करेंगे r आपका दिया हुआ है f l o w e r flower means full next आप पच्छो आपका butterfly b u t t e r f l y butterfly butterfly means तितली आप पच्छो आपका देखें fun time आप लोग free है आपके लिए कितना बढ़िया fun time दिया हुआ है आपके book में color the things that goat has created आपके 6 things दे हुए है लेकिन आपको उस चीज में color करना है जिसको भगवान ने बनाया है अब ये आप सोचेंगे कि इन 6 चीज में से कौन सी चीज भगवान ने बनाई है और आपको किसको color करना है ठीके बच्छो आप ये सारा work करके हमें photo send करेंगे और फिर हम आपको work check करके आपको वापस send करेंगे thank you so much बच्छो मिलते हैं next class में